Hello everyone, welcome to love kitchen. आज Beetroot और गाजर से बनाएंगे एक ऐसा सब्जी जिसे आप रोज़ बना के खाना पसंद करेंगे। स्वाद और सेहत दोनों से ही है भरपूर। तो यहाँ पे हमने ले लिया है गाजर। तो सबसे पहले तो गाजर को हम छील लेंगे। तो यहाँ पे सब्जी बनाने के लिए मैंने बड़े साइज का एक गाजर लिया है और लिया है तीन Beetroot यानी कि चुकंदर। तो चुकंदर यहाँ पे है आधा किलो जितना। तो एक एक करके सारे चुकंदर को हम इस तरीके से छील लेंगे। तो ये देखिए, तो चुकंदर के साथ एक गाजर लेने से ना उसका स्वाद थोड़ा सा और बेहतरीन लगते हैं। अगर गाजर नहीं भी डालना चाहते हो, बस चुकंदर से भी बना सकते हो। तो ये देखिए, हमने सारे चुकंदर छील लिया है। आलू क्योंकि नया है तो इस तरीके से हम छिलका हटा ले रहे हैं। तो हमने टोटल आलू ले लिया है पाँच मीडियम साइज का। तो सारा आलू इस तरीके से हमने छील लिया है। अब क्या करेंगे, सारे सब्जियों को पहले धुल लेंगे क्योंकि काटने के बाद हम चुकंदर को धुलेंगे नहीं। तो सबसे पहले तो आलू को काट लेते हैं। तो आलू को हम इस तरीके से मीडियम साइज में काट ले रहे हैं। तो सारे आलू को हम इसी तरीके से काट लेंगे। अब जो गाजर और चुकंदर हमने छील लिया है ना, उसे हम ग्रेट करेंगे। तो पहले हम गाजर को ग्रेट कर लेंगे। तो चाहे तो आप बिल्कुल बारीक बारीक काट के भी बना सकते हो, लेकिन ग्रेट करने से स्वादिष्ट भी बनते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो ये देखिए, गाजर ग्रेट हमने कर लिया है। अब बारी है Beetroot की। तो Beetroot को भी इसी तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से healthy, tasty और यूनिक रोज़ाना एक से बढ़ के एक रेसिपीज आप अगर देखना चाहते हो तो अभी कर लीजिए love kitchen चैनल को सब्सक्राइब। तो ये देखिए, हमने ग्रेट कर लिया है गाजर और चुकंदर को। तो अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का तेल। गर्म होते ही एक छोटे चम्मच डाला है मैंने सरसों। तो सरसों जैसे ही चटक गए हैं तो इस तरीके से थोड़ा सा हमने क्रश कर लिया है। दो से ढाई चम्मच जितना हमने लहसुन के कलियाँ बारीक काटी हुई डाला है। अब ये देखिए, थोड़े सा सुनहरा कलर आ चुके हैं। मैंने डाला है स्वाद अनुसार मिर्च और थोड़ा सा धनिया की पत्ती। तो इस तरीके से धनिया की पत्ती तेल के ऊपर डाल के हम फ्राई कर लेंगे। आप इस टाइम करी पत्ता भी डालना चाहो तो डाल सकते हो। बड़े साइज का दो प्याज हमने काट लिया है और डाला है प्याज को। अब मिक्स करेंगे और प्याज को ना हल्का सा पिंक कलर आने जितना फ्राई करेंगे, यानी कि प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो अभी देखिए पिंक कलर आ चुके हैं। इस टाइम हम आलू को डालेंगे जो हमने काट लिया था। अब आलू और प्याज एक साथ में ही फ्राई हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम आलू के साथ प्याज को मिक्स्ड करेंगे। डालेंगे स्वाद और सेहत अनुसार नमक।
हाफ़ टी स्पून डाला है हमने हल्दी पाउडर। मिला देंगे और मिला के मीडियम टू स्लो फ्लेम में फ्राई करेंगे। आलू को तब तक फ्राई करेंगे जब तक आलू 50 परसेंट जितना फ्राई ना हो जाए। अब हम ग्रेट किया हुआ चुकंदर और गाजर को इस वक्त डाल देंगे और आलू के साथ अच्छे से मिक्स्ड कर लेंगे। अब कुछ देर तक इसी तरीके से हम पका लेंगे और पकाने के बाद अब ना चुकंदर सॉफ्ट पड़ चुके हैं क्योंकि चुकंदर में से जो रस है वो निकला है। अगर आपको लगे कि चुकंदर में से ज़्यादा रस ना निकला है तो आप आधा कप जितना पानी डाल के फिर हम ढकेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ढक दिया है और करीब सात मिनट जितना हम स्लो फ्लेम में पकाएँगे। तो बीच में मैंने तीन से चार बार ढक्कन हटा के मिक्स कर दिया था जिससे नीचे से जले नहीं। तो ये देखिए बिल्कुल स्वादिष्ट सब्ज़ी बनके तैयार हुआ है और अभी बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहे हैं। हेल्दी है और इसमें कोई भी हमने मसाला ज़्यादा नहीं डाला है तो ये बिल्कुल सेहत के लिए एकदम लाभदायक है। तो ये देखिए गर्मा गर्म चुकंदर की सब्ज़ी हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो चलिए सर्व करते हैं। इस तरीके से आलू चुकंदर गाजर की सब्ज़ी ज़रूर आप घर पे बनाएँ, छोटे से लेके बड़े हर किसी को पसंद आएँगे और स्वादिष्ट के साथ हेल्दी है तो इस सब्ज़ी को खाना तो बनता ही है। तो फ्रेंड्स, आज के चुकंदर की रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताइएगा कमेंट करके। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लीजिए, जिससे हर वीडियो के नोटिफिकेशन जाए सबसे पहले आपके पास। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.